दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। इस समय की एक बेहद बड़ी खबर लेकर आए हैं। विपक्षी एकता लगातार मजबूत होती दिख रही है। एक तरफ तेलंगाना के सीएम केसीआर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से मुलाकात कर रहे हैं और नए समीकरण बनते हुए देखे जा सकते हैं। तो वहीं दोस्तों दूसरी तरफ एनसीपी चीफ शरद पवार भी पीछे नहीं है, वह भी विपक्षी एकता को एकजुट करने के लिए लगे हुए हैं और उन्होंने बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा कि ईवीएम से छेड़छाड़ संभव है, इसीलिए 2024 के लोकसभा चुनाव बैलेट पेपर से होने चाहिए। वहीं दोस्तों इसी बीच मुख्य चुनाव आयुक्त का एक बयान सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, जिसमें उन्होंने कहा कि छेड़छाड़ का कोई सवाल नहीं है, हमने हमेशा ही पारदर्शिता बनाए रखी। ईवीएम पर छिड़े विवाद पर बोले मुख्य चुनाव आयुक्त। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन पर विपक्षी पार्टियों द्वारा लगाए गए आरोपों पर मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार की प्रतिक्रिया आई है और उन्होंने कहा कि ईवीएम से छेड़छाड़ का कोई सवाल ही नहीं है, क्योंकि भारत के चुनाव आयोग ने हमेशा ही पारदर्शिता बनाए रखी है। देख सकते हैं एक तरफ विपक्षी एकता मजबूत होती हुई दिख रही है और ईवीएम के खिलाफ लगातार विपक्ष एकजुट होता हुआ देखा जा सकता है और बैलेट पेपर से चुनावों की मांग की जा रही है दोस्तों। और पूरे मामले पर विपक्ष लगातार केंद्र सरकार और चुनाव आयोग पर हमलावर है। तमाम विपक्षी पार्टियां ईवीएम के मुद्दे पर घेर रही हैं केंद्र सरकार को। दोस्तों ये breaking news, बड़ी खबर इस समय की निकल के आ रही थी जो आप तक पहुंचाई है। दोस्तों खबर को लेकर अपनी राय जरूर बताइए कमेंट बॉक्स में। वीडियो पसंद आया हो अगर आपको तो वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों, साथ ही कमेंट बॉक्स में कमेंट करके लिखिएगा जय हिंद जय भारत। आप सभी का वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।